सो, हमारा जो आज का फर्स्ट टॉपिक है वो है Satellite. तो ये देख लीजिए कि हमने एज्यूम कर रखा है ये अर्थ है और ये Satellite है। जो अर्थ है उसका मास एम है, कैपिटल एम, और जो Satellite है उसका मास है स्मॉल एम। तो यहाँ पे जो आर है, जो रेडियस, ये आर है, ये इन दोनों की रेडियस जो कि आर रेडियस है, ये रेडियस है अर्थ की रेडियस, और जो आर प्लस एच रेडियस है वो अर्थ Satellite की, जो कि हो जाएगी आर प्लस एच। तो यहाँ पे हमारा सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है जैसे M V square upon R, M V square upon R होता है। तो यहाँ पे जब हम इसको एक्सपेंड करेंगे तो यहाँ पे G M M upon R square, जो कि इसको हमने चेंज कर लिया, यहाँ पे इसको चेंज करने के बाद ऐसा आ जाता है। तो यहाँ पे जो हमारा सेंट्रीपिटल फोर्स यानी कि M V square upon R, ये इक्वल टू हो जाएगा G M M upon R square, जो ये हमारा इस फोर्स के इक्वल है। तो यहाँ से आर से ये आर एक पावर कम हो जाएगा और एम से एम कट जाएगा, तो यहाँ पे we square आ जाएगा equal to G M upon में आर। तो ये हमारा we square आ गया। तो इसके बाद हम जो Orbital Speed निकालेंगे, Orbital Speed यानी कि we note या V O, Orbital Speed so V O है ये, तो इसको निकालेंगे तो हम ये इसका हमें ये देखिए स्क्वायर था तो इसका हम अंडर रूट करना पड़ेगा, तो जाएगा under root G M upon R, under root G M upon R. और जब हमको यहाँ पे पता है कि ये होता है जो ये होता है आर प्लस एच के इक्वल, तो हम इसको चेंज कर लेते हैं तो ये आर प्लस एच के इक्वल हो जाएगा। और जब ये बहुत छोटा होता है एच तो ये इक्वल टू आर हो जाता है, तो ये जी एम अपॉन are हो जाएगा, because when R is very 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 greater than H, तो ये आर प्लस एच है, ये इस आर के इक्वल हो जाएगा। और हमें पता है कि जो जी एम होता है वो जी एम होता है जी आर स्क्वायर के इक्वल, तो हो जाएगा under root G R square upon R, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, एक पावर तो हो जाएगा अंडर रूट जी आर. तो ये Orbital Speed आ जाएगी हमारे पास seven point nine two kilometre पर सेकेंड, ये हमारे पास Orbital Speed आ गई। और जो Orbital Speed है we note, वो डिपेंड करती है ऑन एम, यानी कि जो मास ऑफ अर्थ है वो डायरेक्टली इसके प्रोपोर्शनल होती है, because फार्मूले के अंडर रूट एम कि V naught is directly proportional to under root M. और जो we note यानी कि Orbital Speed है वो डिपेंड्स अपॉन करती है साइज ऑफ अर्थ, जो साइज ऑफ अर्थ है उसके ऊपर, यानी कि V naught is directly proportional to, यहाँ पे देखा हमने under root R, one upon under root R. और V naught depends upon the height, यानी कि जितनी हाइट होगी उतनी ही we note कम होगी। और जो रेडियस होती है, रेडियस ऑफ the Satellite, उसके भी ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। देखिए ये इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है यहाँ पे। तो हम जैसे इसके, इसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चन है, उन क्वेश्चनों को करते हैं। जैसे कि if size of earth become two time and mass half time तो Orbital Speed क्या होगी। तो मैं जैसे यहाँ की फार्मूले का बता कि वी नोट है जो Orbital Speed है वो होती है under root G M upon R. तो इसने कहा है कि जो साइज ऑफ अर्थ है वो तो बन जाता टू टाइम, यानी कि ये हो गया टू आर, और जो मास है वो हाफ टाइम यानी कि एम अपॉन टू, तो ये हो जाएगा जी एम अपॉन में ये टू नीचे जाएगा तो फोर आर, तो ये हो जाएगा जो चेंज होगा वो होगा V naught upon two, half हो जाएगा यानी। और उसके बाद जैसे two satellite first with two M K G, यानी कि फर्स्ट का टू एम के जी मास है, आर रेडियस है, सेकंड का फोर एम के जी है और टू आर रेडियस, तो वी नोट रेशियो, तो V naught ratio one upon two निकालेंगे तो यह तो हो जाएगा under root R two upon R one. ये इसके बाद टू आर था जैसे टू आर और ये है आर, तो टू आर अपॉन आर, तो ये under root two upon under root two ratio one, ये इसका जो हमारा जो Satellite है उनका रेशियो ये आ जाएगा। इसके बाद जैसे हम करते हैं Geostationary Satellite होता है कि Geostationary Satellite क्या होता है, तो ये होता है कि it behaves as a communication satellite, कि Geostationary Satellite communication satellite की तरह बिहेव करता है। It take twenty four hour to cover all axes, कि जो चौबीस घंटे रहता है अपने सारे के जो एक्सेस है उनको कवर करने के लिए। जो relative velocity of geostationary satellite है वो जीरो है विद रिस्पेक्ट टू अर्थ, ठीक है। और जो हाइट ऑफ Satellite है, जो इस height of geostationary satellite to surface of earth छत्तीस हज़ार किलोमीटर, यानी कि जो सरफेस ऑफ अर्थ है उसे छत्तीस हज़ार किलोमीटर होना चाहिए ऊपर। उसके बाद है कि direction of geostationary satellite is from west to east, यानी कि पश्चिम से पूर्व है। और आर्टिफिशियल Satellite में जो जी होता है वो हमारे पास जीरो होता है। कई बार ये मैंने, मैंने इनमें ये देखिए इनको जैसे मैंने यहाँ पे कवर किया है, इनको हाईलाइट किया है, ये ऐसे क्वेश्चन है जो कई बार एग्जाम में डायरेक्ट आ जाते हैं, मैंने इसीलिए इसको। तो हमारा जो नेक्स्ट है कि वो है Escape Speed की Escape Speed यानी कि V E, V E escape, escape speed ये क्या होती है, तो वी ई होता ही होता है under root two G M upon R, यानी कि अंडर रूट टू टाइम होती है जो हमारी Orbital Speed है उससे। तो यहाँ पे हमें पता है कि जो जी एम है उसकी वैल्यू होती है जी आर स्क्वायर, because G M is equal to G R square. तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी under root two G R square upon R था, तो इसे एक पावर कैंसिल होगी तो हो गया under root two G R. तो जो इसकी वैल्यू आई वो आई eleven point two kilometre per second, ये होती है हमारे पास इसकी स्पीड eleven point two kilometre पर सेकेंड, ग्यारह पॉइंट दो। यहाँ पे देखिए वी ई यानी कि जो Orbital E V naught orbital और वी ई इसकी स्पीड, यानी कि V E is under root two times then V naught, यानी कि इनका रेशियो हो जाएगा under root two ratio one. जो वी ई है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू सेम है वे इस जो Orbital Speed है उसकी तरह ही mass of earth, radius of earth, height बढ़ेगी तो ये घटेगी, और जो Satellite है उसके इनवर्स प्रोपोर्शनल होती है। जो वी ई है, जो इसकी स्पीड है वो इंडिपेंडेंट होती है mass, shape and size of satellite, इनके ऊपर ये डिपेंड नहीं करती। जो हमारा मून होता है, जहाँ चाँद होता है, उसकी जो इसकी स्पीड है वो होती है two point four kilometre पर सेकेंड।
ये होता है हमारे पास 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड। उसके बाद देखिए kinetic energy of satellite, kinetic energy of satellite कितनी होती है, half of M V naught square, ये is equal to जाएगी हाफ ऑफ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये हो गया half one by two M, one by two M same, लेकिन जहाँ पे जो ये थी Orbital Speed, इसको ही हमने वैल्यू पुट कर दी जी एम अपॉन are, तो ये हो जाएगा G M M upon two R. तो पोटेंशियल एनर्जी, तो ये हमारे पास काइनेटिक एनर्जी हो जाती है। और उसके बाद पोटेंशियल एनर्जी ऑफ Satellite क्या होती है, होगा minus G M upon M, ये डायरेक्शन की वजह से माइनस यहाँ पे G M upon G M M upon R. यहाँ पे यदि आर जो Satellite की रेडियस है वो इंक्रीज होगी तो पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी। ये बात भी आप ध्यान रखें, क्वेश्चन आ सकता है कि if the size of the satellite increase then what will be the effect on the potential energy of satellite, then it will increase, तो इंक्रीज होगा। तो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का जो रेशियो है Satellite का वो हो जाएगा वन अपॉन टू, यानी कि वन रेशियो टू ये हो जाएगा। उसके बाद जैसे हम इसकी क्वेश्चन करते हैं तो क्वेश्चन हमारा इसके ऊपर बेस्ड वो करते हैं कि if mass of earth become double, कि टू टाइम हो जाता mass of earth, what will be the effect on the escape speed, escape speed के ऊपर क्या इफेक्ट होगा। तो Escape Speed वो होती क्या है, V under two G M upon R, और हमें पता है कि जो वी ई है यानी कि जो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होगी अंडर रूट एम की। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये बताया था कि become double, mass become double यानी कि टू अंडर रूट एम, तो ये जाएगी under root two V E, यानी कि उससे अंडर रूट टू टाइम ज़्यादा हो जाएगी, ये इफेक्ट होगा उसके ऊपर। Next question, a body of M K G, M mass उसका, is raise up to height equal to the radius of earth, कि उसको उस हाइट तक रेज किया जाता है जो अर्थ की रेडियस होती है। तो फाइंड वर्क नीड, तो वर्क नीड निकालना है इसके अंदर, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी। तो पोटेंशियल एनर्जी होती है G M M upon R, यहाँ पे जो आर होता है ये होता है आर प्लस एस, हमने पहले ही बताया था Satellite की जो रेडियस है वो होती है आर प्लस एस, तो G M M upon R upon S. तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एच है वो इक्वल है रेडियस ऑफ अर्थ, इसमें कहा कि up to radius of earth, यानी कि जो हाइट है वो इक्वल है रेडियस ऑफ अर्थ के, तो यानी कि potential G M M upon में टू are, तो जी एम की वैल्यू होती है जी आर स्क्वायर में, पहले ही पता है G R square M upon two R, तो ये एक आर से पावर कम होगी तो हो जाएगा एम जी और एक आर अपॉन टू हो जाएगा, यानी कि is the minimum speed for an object, तो यानी कि ये हमारे पास इसका वर्क नीड हो जाएगा, that is the work need, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी। और मैं आपको ये बता दूं कि Escape Speed होती क्या है, Escape Speed की जो डेफिनेशन है वो ये है कि escape speed is the minimum speed for an object to escape from the gravitational influence of a massive body. ये इसकी हमारे पास जो इसकी स्पीड की ये डेफिनेशन थी। तो ये हमारा नेक्स्ट एपिसोड था आज Physics के लिए। सो गाइस, यदि आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इन एयरफोर्स नेवी की किसी भी जानकारी पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ साथ में Physics, मैथ और इसके इंग्लिश और साथ साथ इंफॉर्मेशनल वीडियो जैसे एडमिट कार्ड आना, रिजल्ट अनाउंस होना, लिस्ट आना, इन सब के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you and जय हिंद।